अब मध्य प्रदेश सरकार बीजेपी की है तो कितना मुश्किल आपके लिए होता है कि सरकार से लड़ाई लड़ना और किसानों के हक में मांग करना?
माननीय शिवराज सिंह जी के नेतृत्व में किसान हित की नीतियाँ बनाई जा रही हैं।
मध्य प्रदेश शिवराज जी खुद एक किसान पुत्र हैं, किसान परिवार से आते हैं, लगातार उन्होंने इस बात के लिए संघर्ष किया किसानों को उनकी फसल का उचित दाम मिले, लेकिन आज भी किसान बदहाली में जी रहा है।
मध्य प्रदेश का किसान आज भी पूरे देश के किसानों में बेहतर हालत में है।
किसान कर्ज तले पैदा होता है, कर्ज तले ही मर जाता है, कर्ज से मुक्ति नहीं मिल पाती है, लगातार नुकसान फसलों में होता है, उसको फायदा कैसे पहुंचाएँगे, क्योंकि सरकार ने दावे किए।
कर्ज में किसान दबा तो किसके कारण दबा? मेरा कहने का तात्पर्य, इस देश को कर्जे में डालने का यदि किसी ने काम किया है तो कांग्रेस ने किया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar bharat और मैं हूं हृदयेश धारवार। आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष दर्शन सिंह चौधरी जी। दर्शन चौधरी वो नाम है जो मध्य प्रदेश की धरती पे किसानों को संघर्षरत है। 2010 का आंदोलन यदि आपको याद हो तो वो आंदोलन जिसमें मध्य प्रदेश के राजधानी भोपाल को चारों तरफ से घेर लिया गया था, एक आंदोलन हुए थे। इन्होंने हमेशा लड़ाई लड़ी है किसानों के हित में, किसानों के संघर्ष किया है, किसानों की आवाज़ को बुलंदी से सरकार तक पहुंचाया है। दर्शन जी, बहुत स्वागत है आपका khabar bharat में।
बहुत बहुत धन्यवाद हृदय जी, और आपका पूरा चैनल दिन प्रतिदिन प्रगति कर रहा है और मध्य प्रदेश में भी आगे बढ़ता रहे, इसी आशा के साथ आपका बहुत बहुत आभार।
दर्शन जी, जब नाम आता है आपका तो एक नाम आता है क्रांतिकारी विचारधारा का। आप वो विचार हैं जो क्रांति है, जिसने जब बोलते हैं तो किसानों के हित में जब बोलते हैं, किसानों की लड़ाई लड़ते हैं। आज भी आपकी टैगलाइन है जय बलराम। तो जय बलराम वह हैं जो किसानों के देवता हैं, अन्य देवताओं के देवता हैं और उनके लिए संघर्ष आप करते हैं, सरकार से लड़ाई लड़ते हैं, संघर्ष करते हैं। अब मध्य प्रदेश सरकार बीजेपी की है तो कितना मुश्किल आपके लिए होता है कि सरकार से लड़ाई लड़ना और किसानों के हक में मांग करना?
आज मध्य प्रदेश में माननीय शिवराज सिंह जी के नेतृत्व में किसान हित की नीतियां बनाई जा रही हैं और अब आ, आसान रास्ता हो गया है, क्योंकि सरकार जब कोई बड़ा कदम उठाती है किसानों के हित में तो उसका पूरा एक रोड मैप माननीय शिवराज जी ने तैयार कर रखा है और हम सब भी कार्यकर्ता पूरे मध्य प्रदेश का फीडबैक लेकर आदरणीय मुख्यमंत्री जी, हमारे शासन प्रशासन सबको हम नॉलेज में डालते हैं और उसके बाद उन्हीं नीतियों को हम प्रदेश भर में प्रसारित करने का काम करते हैं।
मध्य प्रदेश शिवराज जी खुद एक किसान पुत्र हैं, किसान परिवार से आते हैं, लगातार उन्होंने इस बात के लिए संघर्ष किया किसानों को उनकी फसल का उचित दाम मिले, लेकिन आज भी किसान बदहाली में जी रहा है, किसानों को उचित लाभ नहीं मिल रहा है। चाहे फसल सोयाबीन की हो, चाहे मूंग की हो, जो फसल का दाम उनको मिलना चाहिए था नहीं मिल पाता, क्या वजह है?
मध्य प्रदेश का किसान आज भी पूरे देश के किसानों में बेहतर हालत में है। इसके नमूने हम देख सकते हैं कि पूरे भारतवर्ष में छह छह कृषि कर्मण अवार्ड, और ऐसा नहीं है कि माननीय मोदी जी के जमाने में अकेले मिले हों, माननीय मनमोहन सिंह जी से लेकर अभी तक लगातार छह कृषि कर्मण अवार्ड, अन्य चीन जो जीन्स है उनमें भी लगातार मध्य प्रदेश ने पिछले साल भी गेहूँ का जो उपार्जन हुआ उसमें भारत का रिकॉर्ड बनाया, सारे रिकॉर्ड ध्वस्त करके, और इतने पचहत्तर सालों में पहली बार ऐसा हुआ कि मध्य प्रदेश में गेहूँ का सबसे बड़ा उत्पादक रहा। दूध में भी हम उत्पादकों में अच्छा नाम रहता है, मसालों में, धनिया में हमारा नाम अच्छा है, दलहन और तिलहन में मध्य प्रदेश का ऊँचा नंबर है, चने में हम नंबर दो पर आ रहे हैं। तो ऐसी कई फसलें हैं जिनमें मध्य प्रदेश का नाम है। और माननीय शिवराज सिंह जी के नेतृत्व में एक जो बड़ा परिवर्तन हुआ खेती के मामले में, क्योंकि जब तक आप इंफ्रास्ट्रक्चर यानी जड़ पर नहीं जाओगे और जड़ पर असर नहीं करोगे तब तक रोग दूर होने वाला नहीं है। और माननीय शिवराज सिंह जी जो किसान पुत्र हैं, जो किसान के दर्द को समझते हैं, उन्होंने उसी में सबसे पहली प्राथमिकता थी बिजली। बिजली समस्या का निदान करने का यदि किसी ने काम किया है तो दिग्विजय सिंह जी का कार्यकाल याद कर लें और माननीय शिवराज जी का काल अपने आप दोनों का अंतर जनता स्वयं कर लेती है, जिसके परिणाम सामने है। दूसरा पक्ष यदि हम देखें, बिजली के अलावा भी पानी की यदि जब हम बात करते हैं तो साढ़े सात लाख हेक्टेयर में पानी था माननीय शिवराज सिंह जी के आने के पहले 2003 तक। लेकिन जैसे ही माननीय शिवराज सिंह जी मुख्यमंत्री बने और एक बड़ा काम पानी के ऊपर किया, उसको साढ़े बयालीस लाख हेक्टेयर पर, और ये इतना लंबा परिवर्तन, और आगे भी मैं जगह जगह हम भी जा रहे हैं, पूरे माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं द्वारा करते हैं, और अभी भी हमारी चर्चा हुई, बड़ी बड़ी परियोजनाओं को मध्य प्रदेश में लाया जा रहा है, और दो साल के अंदर हम इस लक्ष्य को लगभग पैंसठ हजार हेक्टेयर से भी ज्यादा उसको करके जो सिंचाई का रकबा बढ़ाकर और ज्यादा से ज्यादा ले जाएँगे, जिसके कारण मध्य प्रदेश का जो किसान है, चूँकि उसको फसल का पानी मिल जाए, बिजली मिल जाए और दाम की उचित व्यवस्था, जहाँ तक हम देखते हैं, जैसे मूंग उपार्जन की अपन बात कर रहे हैं, तो पूरे देश के अंदर केवल मध्य प्रदेश ऐसा है जिसमें इस प्रकार की जो थर्ड फसल जिसको बोलते हैं, जायद फसल जिसको बोलते हैं, और गर्मी की मूंग की खरीदी मध्य प्रदेश में हो रही है। इसके लिए मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का, माननीय प्रधानमंत्री जी का, देश के कृषि मंत्री आदरणीय नरेंद्र जी तोमर साहब का, हमारे मध्य प्रदेश के माटी पुत्र कृषि मंत्री आदरणीय कमल पटेल साहब का हृदय से धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। और निश्चित है कि उससे किसानों में एक नया काम और नवाचार के लिए माननीय मोदी जी लगातार प्रेरित कर रहे हैं और मध्य प्रदेश में ऐसे नवाचार सफल हो रहे हैं।
लेकिन देखने में अक्सर ये आता है किसान कर्ज तले पैदा होता है, कर्ज तले ही मर जाता है, कर्ज से मुक्ति नहीं मिल पाती, लगातार नुकसान फसलों में होता है। उसको फायदा कैसे पहुंचाएंगे? क्योंकि सरकार ने दावे किए कि हम किसानों की आय दोगुना करेंगे, पर दोगुना कब होगी, कब वे कर्ज मुक्त होगा?
निश्चित ही कर्ज में किसान दबा तो किसके कारण दबा? ये देश जब आजाद हुआ था उस समय भी देश के खाते में 255 करोड़ रुपए की राशि जमा थी और पांचवा अंश उसका पाकिस्तान को देना चाह रहे थे, जिसका विरोध हमारे कुछ क्रांतिकारियों ने, कुछ लोगों ने किया कि उसका 55 करोड़ रुपया वो पाकिस्तान को देना चाहते, जिसका कुछ लोगों ने विरोध किया और बाद में महात्मा गांधी के साथ, महात्मा गांधी जी के साथ जो घटनाक्रम हुआ हम सबको पता है। मेरा कहने का तात्पर्य, इस देश को कर्जे में डालने का यदि किसी ने काम किया है तो कांग्रेस ने किया है। मेरे देश में एक कहावत चलती थी, उत्तम खेती मध्यम मान, अधम चाकरी भीख निदान। लेकिन कांग्रेस ने आज चाकरी को सबसे ऊपर कर दिया, नौकरी को सबसे ऊपर कर दिया और आज कोई भी किसान का बेटा किसान नहीं बनना चाह रहा, कोई भी अपनी बेटी का विवाह किसान के साथ नहीं करना चाह रहा। और इसी भाव को लेकर माननीय मोदी जी ने जो आत्मनिर्भरता का नारा दिया है, वो गांव से लेकर गांव के खेतों से ही पूरे विश्व में प्रचारित होगा और उस पर अमल तभी हो सकता है जब गांव विकसित होगा। और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा मध्य प्रदेश ने अपना एक नया अभियान जिसका नाम दिया किसान मेरा गौरव, और इस किसान मेरा गौरव के अंतर्गत हम मध्य प्रदेश की सारी योजना, हम देश की सारी किसान हितैषी योजनाएं और साथ में जो किसान के करणीय कार्य हैं, जिनके कारण चाहे वो आत्मनिर्भर कैसे हमारा न केवल किसान न केवल देश बन सकता है, कैसे रोजगार ज्यादा से ज्यादा इस सेक्टर में जा सकते हैं। हमने देखा कोरोना काल में पूरा देश गांव की ओर दौड़ पड़ा। क्यों? क्योंकि हम जान, जाने उस गांव की ताकत जो महात्मा गांधी जी कहते थे कि गांव की, गांव में ही भारत की असली आत्मा का निवास है, वो आत्मा का दर्शन हमको कोरोना काल में हो गया।
दर्शन जी, अक्सर ये देखने में आया कि युवा पीढ़ी का रुझान खेती से मुड़ा है, खेती तरफ नहीं जाना चाहता, वे गांव छोड़कर शहर में आएगा। जब शहर कृषि छोड़ेगा, कृषि को अपनाएगा नहीं, तो देश के युवा का भविष्य क्या होगा? पर देश का युवा भी खेती को अपनाए, खेती करे और खेती के साथ साथ भी अपने नए नए नवाचार करे और नए नए आविष्कार करे। इसके लिए दिशा में किसान मोर्चा क्या काम करेगा?
निश्चित ही कांग्रेस ने जो महापाप किया था, जो छप्पन परसेंट जीडीपी की हिस्सेदारी उन्नीस सौ सैंतालीस में 1950 तक खेती और किसानी की रही थी देश की जीडीपी में, उसको समेटने पर उन्होंने जो विजन 2020 बनाया कांग्रेस ने, उसको 6 परसेंट पर समेटने की कोशिश की। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं माननीय मोदी जी को, जिन्होंने फिर से इस ओर, और ये देश के लिए वरदान साबित होगा, इस ओर प्रेरित कर कर, क्योंकि देश का युवा जिस जो बेरोजगारी की बात बता रहे हैं, आज भारत जनसंख्या के मान से विश्व का दूसरे नंबर का देश, हम क्षेत्रफल में विश्व के सातवें नंबर के देश, लेकिन यदि हम खेती और किसानी की माने तो तेरह परसेंट जीडीपी आज भी भारत की खेती किसानी पर निर्भर है। बावन प्रतिशत लोग से ऊपर जो प्रत्यक्ष तौर पर निर्भर हैं और लगभग सत्तर प्रतिशत गाँव में रहने वाले लोग हैं जो खेती पर निर्भर। और इतने बड़े लोगों का यदि रोजगार कोई विकसित कर सकता है तो जो आत्मनिर्भर की कल्पना पहली बार, एक देखिए विजन कितना बड़ा विजन, 20 लाख करोड़ का बजट हमने देखा कोरोना काल में ग्रामीणों को मिला, लेकिन उसमें भी एक लाख करोड़ का बजट माननीय मोदी जी ने एफपीओ को, अरे एक फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन जिसकी कल्पना को लेकर कल्पना साकार हो रही हम देख रहे हैं दिन प्रतिदिन उनकी संख्या बढ़ते जा रही। दस हजार एफपीओ पूरे देश के अंदर लक्ष्य लिया है और मध्य प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में, जिसमें केंद्र सरकार का भी सहयोग है, साढ़े सात हजार करोड़ रुपया उसमें सहयोग हमको मिल रहा है और लगभग एक हजार एफपीओ की स्थापना मध्य प्रदेश में भी हो रही है।
दर्शन जी, एक बात अक्सर देखने में आती है, आपने ये फील किया होगा कि पहले एक परंपरा रही थी कि यहाँ पर एक गांव से सब्जी, दूध, फल शहर में बिकने आता था, लेकिन अब उल्टा हो गया है। अब शहर से दूध, घी, सब्जी गांव में जाने लगी है। तो ये परिवर्तन जो हुआ तेजी से, इसके लिए किसको दोषी मानते हैं आप?
ये परिवर्तन का मूल कारण केवल और केवल जो पहली पंचवर्षीय योजना से शुरुआत की गई, उस पंचवर्षीय योजना में जो नेहरू जी ने जो मॉडल तैयार किया गया, उस मॉडल में उन्होंने भारत के विकास के ताले को विदेशी चाबी से खोलने का प्रयास किया। उनने कहा इस देश का विकास उद्योगों के माध्यम से ही संभव, और यहीं से वो गलती शुरू हो गई। हम उद्योगों के विरोधी नहीं, लेकिन किसानों की लाश पर रोटी सेंकने का काम जो कांग्रेस ने किया है, जो महापाप जो कांग्रेस ने किया है, उसको देश की जनता कभी माफ नहीं कर सकती। और इसलिए वो 450 से 43 पर सिमट रहे हैं और हमारी विचारधारा दिन प्रतिदिन प्रगति कर रही है। हम दो से 303 और आगे और बड़े रूप में आएंगे। उसका मूल कारण वो है क्योंकि अब जनता इस विषय को समझ चुकी है। इसका दूसरा फैक्टर हम माने तो उस समय हम सारी चीजें आयात किया करते थे। अब जिस ये जो मूल्य के प्रकार कांग्रेस ने तय किया था, इसी में बहुत बड़ी मिस्टेक थी, जिसको सुधारने का काम, और इसी कारण इनके पेट में दर्द हो रहा है, इनको सुधारने का काम माननीय मोदी जी ने जो लक्ष्य लिया, बड़ा फैसला जो कर किया, जिसके कारण चाहे बिचौलिया हो, चाहे इस प्रकार के जो दलाल टाइप के लोग थे, उनके पेट में दर्द हुआ और बहुत सारी चीजें हमको देश के अंदर दिखाई दे रही हैं। लेकिन हमने जब निर्णय लिया है, क्योंकि हमारा सुशासन हमारा मंत्र है, जिसको मोदी जी और माननीय शिवराज जी के नेतृत्व में मध्य प्रदेश और देश के अंदर सबको दिखाई दे रहा है। अंत्योदय हमारा लक्ष्य है और वो अंत्योदय अंतिम व्यक्ति का लाभ मेरे देश का किसान किसान बन सके, उस ओर प्रेरित करना है। और राष्ट्रवाद के साथ हम किसी भी प्रकार का समझौता नहीं कर सकते, क्योंकि किसान से बड़ा राष्ट्रभक्त और किसान से बड़ा राष्ट्र प्रेमी कोई हो ही नहीं सकता। पूरे अपने पेट को काटकर विश्व का भरण पोषण करने वाला मेरा किसान, और उस किसान के लिए हमारी सरकार केंद्र की और राज्य की पूरी शिद्दत के साथ डटी हुई।
दर्शन जी, जब केंद्र में सरकार कांग्रेस की हुआ करती थी तब भारतीय जनता पार्टी लगातार विरोध करती थी कि वालमार्ट इंडिया में नहीं आना चाहिए, बड़े बड़े बिग बाजार नहीं आने चाहिए, लेकिन आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार देश में भी है, प्रदेश में भी है, लेकिन इसके बाद भी एफडीआई भारत में आया, वालमार्ट भारत में आया। आज किसान का डेयरी प्रोडक्ट मॉल के अंदर मिलता है। पहले ग्रामीण क्षेत्रों में छोटी दुकानें हुआ करती थी जहाँ पे किसान का उत्पाद बिकता था, लेकिन आज किसानों का उत्पाद बड़ी बड़ी कंपनियां मॉल में रखकर बेच रही हैं। क्या इसके लिए भी कांग्रेस जिम्मेदार है क्या?
इसमें जब हम देखते हैं, जिस समय नरसिम्हा राव जी के जमाने में हमने जो एक आर्थिक मंदी के बाद जो उनने एक नीति चलाई थी, उस नीति के कारण इस देश में बहुत सारे परिवर्तन हमको देखने को मिले। और उन्हीं परिवर्तनों के आधार पर, क्योंकि कोई भी बड़ा परिवर्तन एक दिन में नहीं आता, और ये जो जिस प्रकार के समझौते हमने देश बेच के समझौता नहीं कर, ये जो कांग्रेस की नीतियां थी वो देश बेचने का काम करती, हम जनता के हित को ध्यान में रखकर और जनता से जैसे इन्होंने विरोध कर रहे हैं, इन्होंने तीन कानूनों का विरोध किया, और विरोध करने वाले कौन है? इन्होंने केवल कह दिया काला कानून, कुछ बता है नहीं रे काला कानून। तीन कानूनों के कांग्रेसी नाम तक नहीं जानते, या कम्युनिस्ट ले लो या विरोधी विचारधारा के लोग ले लो, कि वो केवल इसको कहने में लगे। लेकिन हम जिस विषय को लेकर चल रहे हैं कि 1955 का भारत अलग था, जब आवश्यक वस्तु अधिनियम आया था तो उस समय हमारे देश की आवश्यकता थी। ऑस्ट्रेलिया से ले लो, चाहे अन्य देशों से, यूरोपियन कंट्री से ले लो, उस समय हम चीजें आयात किया करते थे। लेकिन ये 1955 का भारत नहीं है, ये 2021 का भारत है। आज मेरा भारत कई, उसमें बहुत सारे लोग, चाहे वो कृषि वैज्ञानिक रहे हो, भारत के वैज्ञानिक रहे हो, किसान की मेहनत रही हो, मजदूर की ताकत रही हो, इन सबने मिलकर, चाहे वो हरित क्रांति सफल बनाने का काम हो, चाहे वो पीली क्रांति, नीली क्रांति, श्वेत क्रांति, सब प्रकार की क्रांतियों को सफल बनाकर और यहां तक लाके खड़ा कर दिया कि आज मेरा देश आयातक नहीं है, निर्यातक। हम गेहूं का निर्यात कर सकते हैं पूरे विश्व का। अभी अभी हम देख रहे हैं आगामी सात तारीख को 80 करोड़ लोगों को एक साथ अनाज बांटने का काम भारत में मुफ्त में करने का काम हमारी भारत सरकार और हमारी राज्य की सरकार मिलकर कर रही है। उसका नमूना हम सबको पता है। हमने देखा इस कोरोना काल में भी दीपावली तक का अनाज पहले ही हमारे गरीब को, कोई भी गरीब अब अन्न के कारण नहीं रहेगा। लेकिन उस समय की स्थिति अलग थी, जब लाल बहादुर शास्त्री जी ने एक नारा दिया था, जय जवान जय किसान का, और उस नारे के साथ आह्वान भी किया था मेरे देश के किसान से। और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि देश के किसान ने इतनी मेहनत करी, इतनी मेहनत करी कि जो चीज हम आयात किया करते थे, आज मैं भारत नहीं विश्व के आंकड़े उठा के आप ही देख लो कि दलहन और तिलहन में हम विश्व के सबसे बड़े उत्पादक हैं, दूध में हम विश्व के दूसरे नंबर के उत्पादक हैं, गेहूँ और चावल में हम विश्व के दूसरे नंबर के उत्पादक हैं, मसालों में हम विश्व के पहले नंबर के उत्पादक हैं। ऐसी बहुत सारी चीजें जो हम निर्यात करने की स्थिति में आ गए हैं। और इसलिए अब कंपनियाँ बड़ी-बड़ी हम देख रहे हैं, हमारे देश के अंदर जो एफबीओ की कल्पना हो, एफपीओ की कल्पना हो या स्वदेशीकरण की कल्पना हो, वो भी इसी रास्ते से होकर जाएगी। अब विश्व बाजार में भारत का किसान अपना स्थान बनाकर खड़ा रहेगा, यही हमारा लक्ष्य है। और इसी से, क्योंकि भारत जब विश्व गुरु कहलाता था तो कोई एक दो साल का परिणाम नहीं था, दस बीस साल, सौ दो सौ साल नहीं था। भारत ने हजारों साल, अठारहवीं सदी तक अस्सी प्रतिशत व्यापार पर, भारत का तैंतीस प्रतिशत व्यापार पर कब्जा था, अस्सी प्रतिशत अर्थव्यवस्था हमारे ऊपर विश्व की निर्भर हुआ करती थी, जिसके कारण भारत सोने की चिड़िया थी। फिर से हम देख रहे हैं उस सपने को साकार करने के लिए जो स्वामी विवेकानंद ने कह के गए हैं कि अठारहवीं और उन्नीसवीं सदी ब्रिटेन और ब्रिटेन की थी, बीसवीं सदी अमेरिका की है और इक्कीसवीं सदी भारत की होगी। उस सपने को साकार माननीय मोदी जी पूरे भारत के किसानों में नया विश्वास जगाकर कर रहे हैं।
नहीं, बात हो रही थी एफडीआई की, जो बड़े बड़े मॉल्स और बड़े बड़े चीज़ें हमारे भारत देश में खुल गई हैं, किसानों को उत्पाद वहाँ बेचा जा रहा है, उस पर आप बच रहे हैं बोलने से कि कांग्रेस की सरकार जब थी तब बीजेपी ने विरोध किया, अब विरोध नहीं करके आप समर्थन में खड़े हो गए, तो समर्थन क्यों?
समर्थन और विरोध की बात नहीं, हमारा किसान खुद मार्केट तय कर रहा है। अब जो योजना लाई जा रही, एक लाख करोड़ जितना बजट कांग्रेस नहीं देती थी, इतना केवल खेती और किसानी और उसमें भी एफपीओ पर दी जा रहा है। इसी विषय की गंभीरता को तो समझना पड़ेगा कि मेरा हमारे देश का किसान, हमारे यदि मेरे रामपुर में, झाबुआ जिले के एक रामपुर में यदि मेरे टमाटर किसान पैदा करता है और उसको वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान बेचता है, तो ये मेरे देश के किसान का आत्मबल इससे बढ़ता भी है, उसको ज्यादा लाभ मिलता भी। और ऐसे कई, केवल टमाटर का उदाहरण नहीं दे रहा, हम घर बैठ के भी ऐसे कई उत्पाद, अभी मैं ए, कुछ दिन पहले गया और मैंने इस प्रकार के किसानों को जो आईआईटी करके आ रहे हैं, वो लौट कर खेती की ओर आ रहे हैं। हम भी तो यही चाह रहे हैं कि किसानी में गौरव का अनुभव कर सके और काम टी शर्ट, ये हम जानते हैं मॉडर्नाइजेशन है, मॉडर्न युग है, और इस युग में हर वो चीज जिस प्रकार से मोबाइल से लेकर अब सारी सुविधाएँ हम सब देख रहे हैं, घर बैठे जिसकी कल्पना नहीं थी वो सब हम काम कर रहे हैं। तो हम बड़ी-बड़ी कंपनियों को भी भारत का किसान और भारत के सरकार के सहयोग से आगे देने को तैयार है, उसकी ये प्रथम कड़ी है।
तो ये कॉन्ट्रैक्टिंग फार्मिंग यहाँ पे होगी तो जिस तरीके से किसानों को तो लाभ मिलेगा, लेकिन जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ वो किसान से सीधे संवाद करेंगे, सीधे कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, फिर उनका अनाज को लेके बेचेंगी, तो लाभ बिचौलिए को होगा, किसान को फायदा कितना होगा इसमें? तो तीन कानून की आपने बात कही, तीन कानून सरकार लेकर आई है, तो तीनों कानून का विरोध क्यों हो रहा है, इसके कारण क्या लगते हैं आपको?
देखिए, कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग को भी समझना पड़ेगा। शब्द के जंजाल में लोगों ने भ्रम फैलाने का प्रयास कर रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट है फ़सल का, फ़सल का नहीं। जैसे इस बार हमारी केंद्र की सरकार ने खरीफ की फ़सल के पहले ही दाम घोषित कर दिए और उन दामों को घोषित करने का लाभ किसान को यह हुआ कि आज किसान को मुझे आज पता चल गया कि मेरा सोयाबीन इस दाम पर बिकने वाला, तो मैं सोयाबीन की फ़सल लगाऊँ। अन्य चीजों के जो भी, चाहे वो खरीफ की हो रबी की हो, जिस फ़सल का पहले दाम उसको पता चल जाए वो इस जीन्स को बोकर और लाभ ले सकता है। और जो कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग वो फ़सल की है और उसमें किसान को कोई ना तो उसकी जमीन की गिरवी की बात आ रही, ना व्यापारी को एकाधिकार देने की बात आ रही, सारे के सारे अधिकार किसान के पक्ष में रखे गए। और जहाँ तक विरोध की बात आ रही तो विरोध कौन लोग कर रहे हैं, विरोध कौन लोग कर रहे हैं, उनके तथ्यों को समझना पड़ेगा कि जहाँ पंजाब और हरियाणा की बात आ रही तो पंजाब में आज जब टैक्स की बात आ रही है तो सबसे ज्यादा ये इन्होंने ये कह रहे हैं ये एपीएमसी बंद हो जाएँगी, आपकी मंडियाँ बंद हो जाएँगी, ये कह रहे हैं कि आपके समर्थन मूल्य या इस प्रकार का काम नहीं होगा। तो माननीय मोदी जी से लेकर हमारे देश के कृषि मंत्री जी ने हमारी भारत की संसद जो मंदिर है उसमें और राज्यसभा में ये न केवल वक्तव्य दिया है बल्कि सब चीजें आपके ही माध्यम से पूरे भारत और विश्व को पता चली हैं कि एमएसपी ना तो कभी पहले एमएसपी ना तो खत्म होने वाला है, एमएसपी था, एमएसपी है और एमएसपी रहेगा। उसको लेकर और ये जो भ्रम फैलाने का काम और उसमें अब वो सफल नहीं हो रहा है। केवल पंजाब और हरियाणा का कुछ क्षेत्र हम देख रहे हैं, हमारा मध्य प्रदेश भी कृषि प्रधान देश प्रदेश है और प्रदेश के साथ साथ ऐसे कई दक्षिण भारत के पूरे राज्य यदि पूरे देश के अंदर माने तो ये कुछ ऐसे लोग जो मंडी से विशेष कमाई किया करते थे, उन लोगों ने जो एक रणनीति के तहत काम करना शुरू किया कि इस इन संशोधनों की और देश के विकास की आड़ में कुछ अपना, क्योंकि अब जिनके घर में जो चेल सीए के कानून के विरोध में थे या अन्य मुद्दों के जो विरोध में थे उनको कहीं नहीं लगा तो उठा के यहाँ आने लगे। लेकिन किसान मेरा जिस बिल के बारे में समझ गया, वो घर वापस भी चला गया है और मूल किसान अब पूरी और जितने लोगों और इसमें भी एक और प्रकार हम देखते हैं कि हमारी भारत की संवेदनशील सरकार हमारे किसान प्रतिनिधियों का, नेताओं का हम आज भी सम्मान करते हैं।
भारतीय किसान संघ में आपने लंबे समय तक काम किया है, आपके अध्यक्ष हैं शिव कुमार कक्का जी, उनने खुद इस कृषि कानून का विरोध किया है, आपके सहयोगी रहे, आपके साथ उन्होंने लंबे समय तक काम किया है, तो उनके विरोध किस रूप में देखते हैं आप?
भारतीय किसान संघ पहले ही दिन से और भारतीय किसान संघ के सुझावों के आधार पर ही माननीय मोदी जी ने बहुत सारी नीतियाँ बनाई। और भारतीय किसान संघ, चूँकि भारतीय किसान संघ में वर्तमान में कक्का जी नहीं है, और भारतीय किसान संघ पूरी तरह से किसान बिलों के समर्थन में पहले भी था, आज भी है, और उसके जो भी सुझाव थे उन सुझावों को पर अमल भी किया गया है। मैं आदरणीय जो भी अन्य विरोधी तत्व रहे हो या जो भी बात कह रहे हैं, हम भी उन सबसे यही बात करते हैं, हमारी केंद्र सरकार बहुत गंभीर है, संवेदनशील है, ऑन the table ही समस्याओं का हल होगा। जो भी माननीय अभी हमारे केंद्रीय कृषि मंत्री ने कुछ दिन पहले भी, अभी चार दिन पहले आपके माध्यम से पता चला, उन्होंने फिर बात कही है, उनसे चर्चा करने को सबसे तैयार हैं और चर्चा के माध्यम से ही इन सब चीजों को पटाक्षेप होगा।
क्या लगता है संशोधन होगा कृषि कानून में कि ये यथावत रहेगा?
जो सुझाव है, अभी माननीय उच्च न्यायालय ने जब 11 जनवरी के बाद जिस प्रकार की स्थिति बनी तो माननीय उच्च न्यायालय ने एक चार सदस्यीय टोली बनाई। उस टोली का भी विरोधी केवल विरोध करने में लगे। उसमें आप देखेंगे किसान यूनियन के अध्यक्ष बहुत मान साहब, बहुत गंभीर और आप सब जानते हैं देश के अच्छे किसान नेता रहे, शेतकारी संगठन जो भारत के बड़े संगठनों में से एक था, एक समय शेतकारी संगठन की आवाज हम सब जानते हैं, उसके अध्यक्ष को भी उसमें सम्मिलित किया गया। कृषि वैज्ञानिक को भी माननीय उच्चतम न्यायालय ने सम्मिलित किया है और जो कृषि से जुड़े लोग, चारों के चारों कृषि से जुड़े लोग हैं, उनको जोड़कर, और ये है उस कमेटी की रिपोर्ट जैसी भी आई है, हम उच्च न्यायालय का सम्मान करते। और मुझे जहां तक जानकारी है कि उच्च न्यायालय में भी हमारे किसानों ने स्वेच्छा से बहुत सारे पत्र इस प्रकार के दिए हैं जो उसके क्योंकि उसके परिणाम हमको दिखाई दे रहे हैं और उन परिणामों के तहत मुझे लगता है इसका पटाक्षेप जल्दी हो जाए।
क्योंकि संघ में लंबा समय बिताया है आपने, संघ के बाद भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय राजनीति अब आप कर रहे हैं, किसान मोर्चे के अध्यक्ष हैं। तो मध्य प्रदेश की यदि हम बात करें तो मध्य प्रदेश में ती-, तीन लोक विधानसभा और एक लोकसभा चुनाव होने वाला है। तो इस विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव में आपके किसान मोर्चा की क्या भूमिका होगी और जनता का मूड क्या लगता है इस बार आपको?
बिल्कुल निश्चित ही भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा एक महत्वपूर्ण विंग है और अध्यक्ष बनने के बाद लगभग 600 स्थानों पर मैं व्यक्तिगत प्रवास कर चुका हूं। हमारे जिले के अध्यक्ष अन्य प्रदेश की टोली लगातार प्रवास कर रही है। हमने एक महाअभियान भी छेड़ रखा है, किसान मेरा गौरव स्कूल लगातार नीचे तक जा रहा है। हमने वृक्षारोपण से लेकर सब चीजें की हैं। और जहां तक चुनाव की बात आ रही, हमारी तीनों चाहे जोबट की सीट हो, चाहे पृथ्वीपुर की हो और चाहे रैगांव की हो, तीनों विधानसभा भारतीय जनता पार्टी और हमारी लोकसभा तो पहले ही से आप सब भी जानते हैं कि इस बहुमत के साथ हमने मध्य प्रदेश में जीत अर्जित की है। हम चारों को चारों सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। इसके लिए हमारी नीचे मंडल तक और बूथ तक सारी तैयारी हो रही है। माननीय मोदी जी और माननीय शिवराज जी के नेतृत्व में फिर से उसको विश्वास को भारी बहुमत के साथ हम ये चुनाव जीतने वाले हैं।
मध्य प्रदेश में चुनाव है और यूपी में चुनाव होने वाले हैं, लेकिन देश की जनता ने कोविड काल देखा है। कोविड में अपने वो खोया है, कई बड़ी संख्या में लोगों की मौत भी हुई है, लोग परेशान हैं, बेरोजगारी है, महँगाई है और पेट्रोल डीजल के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। एलपीजी पे किसी का कंट्रोल नहीं है। मध्य प्रदेश की यदि हम बात करें पर्टिकुलर, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा महँगी रजिस्ट्री है, पेट्रोल सबसे ज़्यादा महँगा है, डीजल महँगा है, सबसे ज़्यादा वेट टैक्स यदि कहीं है पूरे देश में तो मध्य प्रदेश में है। तो इस महँगाई और बेरोजगारी के बीच अब जनता के बीच किस मुँह से जाएँगे, क्या वोट मांगेंगे उनसे?
बिल्कुल, कोविड की महामारी ये वैश्विक महामारी निश्चित ही हमने अपनों को खोया है, पूरे विश्व ने बहुत कुछ खोया है, भारत ने भी बहुत कुछ खोया है, हमारे अपने परिजन से लेकर सब प्रकार की हमको नुकसान हुआ। लेकिन इस कोविड काल में भी मैं धन्यवाद देता हूँ भारत के नेतृत्व आदरणीय मोदी जी का, उनका, उनका नेतृत्व मिला और हमारे वैज्ञानिकों का जो मनोबल बढ़ा, उन्होंने जिस कर्मठता के साथ काम किया कि जो कांग्रेस आज इल्जाम लगाते घूम रही है, एक पोलियो की दवा 40 साल नहीं बना पाई, जो कांग्रेस इल्जाम लगाते घूम रही है, कोई टीका वो अन्य विकसित नहीं कर पाई थी छोटी-छोटी बीमारियों के लिए। हमारे वैज्ञानिकों ने इतनी मेहनत करी और मोदी जी का निर्देशन जो हुआ कि हम सबने देखा कि हमने एक नहीं कुछ ही साल के अंदर दो दो वैक्सीन और भारत ने पूरे विश्व को देने का काम किया है। विश्व का सबसे बड़ा महाअभियान, और वो भी निःशुल्क, निःशुल्क महाअभियान। आप कल्पना करोगे हजारों रुपए केवल एक व्यक्ति पर खर्च करने का काम सरकार कर रही आज विश्व के अंदर, और उसमें भी मध्य प्रदेश सरकार ने भी एक दिन में सोलह लाख पंचानवे हजार पांच सौ तिरपन एक साथ वैक्सीनेटेड कर कर ये गिनीज बुक का रिकॉर्ड भी बनाया है। हमारी सरकार ने जो हजारों रुपए का दाम इसमें लगना थी उसको मुफ्त देने का काम, क्योंकि सबसे पहले निरोगी काया और उसकी चिंता भारत सरकार की है। ये मैं नहीं कह रहा, गाँव में जाके आप पूछ सकते हैं कि ये लग रहा है कि मोदी जी नहीं होते तो मेरे देश की कोरोना में क्या हाल होती, ये हम समझ सकते हैं। और इसी विषय को लेकर जो देश की जनता है वो पूरा समर्थन, प्रदेश की जनता हमारा पूरा समर्थन कर रही है। और जो भी आपने जिस प्रकार की उन, क्योंकि आज देश सबसे ऊपर है, अन्य मुद्दे सारे नीचे हैं और देश हित के लिए आदमी हर प्रकार के समर्पण करने को तैयार है।
तो देखा आपने, ये थे भारतीय जनता किस, पार्टी किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष दर्शन चौधरी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि यदि चुनाव होंगे तो जनता इनके पक्ष में मतदान करेगी, वोट करेगी। और जो सरकार ने योजना शुरू की थी, चाहे वैक्सीनेशन हो चाहे कोवैक्सीन की बात हो, लेकिन लगातार लोगों को वैक्सीनेशन किया गया है, इसका लाभ कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा और सरकार की जनहितकारी योजनाएं हैं उनका लाभ भी कहीं ना कहीं इस पार्टी को मिलेगा। तो फिलहाल दीजिए हमें इजाज़त। दर्शन जी का धन्यवाद कि आप हम आज स्टूडियो में आए, इसके लिए बहुत जुड़े, बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
नमस्कार।
अब मध्य प्रदेश सरकार बीजेपी की है, तो कितना मुश्किल आपके लिए होता है कि सरकार से लड़ाई लड़ना और किसानों के हक में मांग करना?
माननीय शिवराज सिंह जी के नेतृत्व में किसान हित की नीतियां बनाई जा रही हैं।
मध्य प्रदेश शिवराज जी खुद एक किसान पुत्र हैं, किसान परिवार से आते हैं, लगातार उन्होंने इस बात के लिए संघर्ष किया किसानों को उनकी फसल का उचित दाम मिले, लेकिन आज भी किसान बदहाली में जी रहा है।
मध्य प्रदेश का किसान आज भी पूरे देश के किसानों में बेहतर हालत में है।
किसान कर्ज तले पैदा होता है, कर्ज तले ही मर जाता है, कर्ज से मुक्ति नहीं मिल पाती, लगातार नुकसान फसलों में होता है, उसको फायदा कैसे पहुंचाएंगे, क्योंकि सरकार ने दावे किए।
कर्ज में किसान दबा तो किसके कारण दबा? मेरा कहने का तात्पर्य, इस देश को कर्जे में डालने का यदि किसी ने काम किया है तो कांग्रेस ने किया।